Hello and welcome everyone, स्वागत है आप सभी का जीत फाउंडेशन क्लासे के इस प्लेटफॉर्म पे और मैं आपका दोस्ति जीत सिंग आप प्यारे साथ हो, लास्ट क्लास में हमने डिफ्रेंशियेशन की जो प्रपर्टीज है उसको जाना chain rule कैसे apply करेंगे वो जाना, composite functions को कैसे derivate करेंगे, मतलब differentiate करेंगे ये सारी बातों को हम लोग पढ़ चुके हैं, उस पे questions भी लगा चुके हैं आज का जो क्लास है, ये काफी खास होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग थोड़े से न higher order differentiation की बात करेंगे जैसा कि मैं पहले भी आप लोग को बोला था, कि हम धीरे धीरे level को rise करते चले जाएंगे और ultimate level तक जाके touch करेंगे, तो आज के क्लास में हम लोग infinite series वाले differentiation की भी बात करेंगे और उसका एकदम शांदार समय आपको trick दूँगा, जिससे pin भी नहीं उठाना पड़ेगा और आप बड़े से बड़े question को simply deal कर पाओगे दूसरा हम लोग जो previous years में differentiation के question आये थे, CGPAC principal की paper में, 2016 में लगबग 3 सवाल आये थे direct differentiation से, और वो literally solve होने वाले सवाल थे मतलब यह जो differentiation का unit है, scoring unit है, तो उन सवालों को भी हम लोग को देखना है, तो चलिए, बिना समय गवाए, हम start करते हैं, और यह हमारे series का पहला सवाल आ चुका है, आप लोग की screen पे, ठीक है, तो चलिए, इसको solve करना है, क्या दे रहा है, कि y equal to log of log of x, then e की power y, dy by dx की बात कर रहा है, मतलब यह अपने आप में composite function हो गया, मतलब देखो, यह जो fog of x होता है, या goff of x होता है, मतलब एक function के अंदर जब कोई दूसरा function समा जाए, वो composite function कहलाएगा, तो इस format में दिया है, पर ध्यान से देखना, question में यह होता है, हड़बड़ी में गलती हो जाती है, हमसे dy by dx ना पूछके, हमसे e की power y पूछा है, एक बात notice करना, क्या दिया था, चलो हम लोग solve करना, start करते हैं, कि भी यह य practical operation में जो log लिया जाता है, most of the case में, उसको हम लोग natural log मतलब log जिसका base e रहता है, वही consider करते हैं, और यह जब इस पार आएगा, तब यह logarithmic function इदार आके exponential function बन जाएगा, तो it will be e to the power y equals to क्या हो रहा है, log x, जिसका base क्या चल रहा है, e चल रहा है, simple, अब आपको पता है कि बहुत सर्ड हम लोगों क्या करना है, differentiate करना है, तब यह differentiation with respect to x, differentiate with respect to x के respect में differentiate कीजिए, तो जैसे आप x के respect में differentiate करने जाओगे, यहां हो जाएगा d by dx, e to the power y, यहां पर आएगा d by dx, क्या हो गया यह log of x, जिसका base e है, अब चल लिए ध्यान से समझना पूरी नजाकत के कि यह differentiation में जो function होता है, जो नीची रहता है, उपर वाले में भी वो, जैसे नीची अगर x दिख रहा है तो उपर में भी क्या दिखना चाहिए, x दिखना चाहिए, otherwise generally differentiation क्या लिए जाता है, 0 पर यहां पर 0 मतले ना, क्योंकि y x का function है, ठीक है, y already x का function है, मतलब कहने का यह कि जो function आता है, जो term आता है, उसका variable, उसको उसी के respect में हम लोग को differentiate करना रहता है, तो ऐसे में e की power y को अगर मुझे differentiate करना है, तो प्यारे साथ ही हो, e की power y का differentiation हम लोग किसके respect में करेंगे, y के, because मैंने यह यह दिखना है, तो आप immediately multiply कर देना, again dy, divided by, यह dx तो पहले से मौ जूद था, तो नीचे क्या गिया, dx, इसी को बोलते है, chain rule, क्योंकि यह अभी एक कड़ी थी, अभी यह दो अलग-अलग कड़ियों में खुल गई न, तो इसी को हम लोग क्या बोलते है, chain rule, और यह फिलाल के लिए इसका देखो, तो d by dx log x, इसका direct formula आप लोग को पता है, that is nothing but 1 by x, तो finally, आप लोगोंने जब इसको solve किया, e की power y या e की power x का differentiation with respect to x, हमेशा e की power x होता है, मैंने बोल रखा था, यह बेसरम function न, इसको कोई फरक नहीं पड़ता, चाहे इसको differentiate करा लो, चाहे आप इसको integrate करा लो, तो e to the power, sorry मैंने x लेग दिया, e की power y का y के respect में differentiation क्य जा गिया, e की power y, into dy by dx, इसकी value आपको क्या दिख रही है, 1 by x, क्या ये कोई option में है, तो आप साब साब देख पा रहे हो, ये बिल्कुल option में है, option number b, simple solvable question था, होप सो पूरा concept आप लोगो crystal clear हो पाया होगा, चलिए, अगले question में आते हैं, हर question को आप लोग ऐसा भी कि थोड़ा दिर उसको रोकिए, खुद से भी try कीजिए, बाकि तो हम solve करी रहे हैं, ये देखिए, ये सवाल आया है सेजी PC 2016 में, कितना प्यारो सवाल है, same format है, इस बार f of x equal to f of x क्या है हमारा y ये मान लो, log x के bracket में डाल दखा था x, समझना यहाँ यहाँ बेस में ना, य यहाँ बेस में e नहीं है, यहाँ बेस में x है और उसका logarithmic function कौन है, again log x है, तो यहाँ पर हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर ध्यान से आप लोगों को समझना है, एक log की basic सी property होती है, क्या property होती है log की, क्यों यहाँ log b, जिसका अगर base a है, तो इसको हम लोग directly log b upon में log a लिख सकते हैं, और इन दोनों का base क्या लिया जाएगा, e लिया जाएगा, यह log की property है, तो ऐसे में आप लोगों को क्या करना है, यह जो मेरा इतना पूरा part है, इसको मैं मान लेता हूँ b, क्या मान लिया b, और base मेरा क्या कहला रहा है, a क्या कहला रहा है, क्या कह particular case में आप लोगो साफ समझ पाओगे, कि यह जो f of x है, अब क्या में इसको, यह b है ना, तो यह a है, एक यही power में, अगर b रहा हूँ, अगर b रहा है function में और उसके base में अगर a रहा है, तो ऐसे case में log b upon log a लेते हो, log b लेते हो ना, तो log लगाया, और b की जगा पे हम लगा दिये, this will be log x, divided by, नीचे में क्या आ रहा है, log a, यह a क्या है, a तो x है, तो this will be again log x, ठीक, अब यह ratio वाले format में आ गया, इसको simply आप लोग differentiate कर सकते हो, अब तो, कहानी तो simple हो चुकी है, तो अगर मुझे f' x चाहिए, f' x मतलब dy by dx, तो कुछ दिक्कत नहीं है, यह u by v' वाला format है, पहले किसको बाहर करते हो, v' को बाहर करते हो, फिर आप लोग d by dx, u का differentiation करोगे, तो log of log of x का differentiation हो रहा है, simple, अब यहां से, minus का symbol, log of log of x यहाँ पर क्या हो गया, इस पर यह बाहर रहेगा, यू बाहर रहेगा, और v' वाले का आप लोग differentiation कर रहे होंगे, है न ज और finally divided by में क्या आता है, divided by, आप लोग क्या लोगे, log of x का whole square, ठीक है, यह question को f' x का format मिलाना है, और जब f' x आपका आ जाएगा न, वहाँ x की value को e put करके, अपने को 4 option, 5 option जो दिया था, उसमें check करना है, तो चलो, सवाल को यहाँ से आगे बढ़ा देते हैं, कोल tension वाली बात तो है नहीं, अब प्यारे साथ ही हो, f' x की जो final value आ रही है, वो क्या आ रही है, तो चलिए check किजिए, यह तो log x रह जाएगा, यहाँ पर यह log, इसको t मानोगे, फिर t के respect में differentiate करोगे, तो log t का differentiation कितना होता है, 1 by x, 1 by t, अरो log x का x के respect में 1 by x होता है, तो log t का t के respect में 1 by t होगा, पर जिसको assume किये हो, उसको फिर से differentiate करना पड़ेगा, dt by dx, t क्या है, log x है, t किसको माने हो, log x जिसके कारण problem हुआ, यही तो chain rule का formation है, उसका फिर से क्या हैगा, 1 by x, मतलब हम लोग को क्या मिलेगा, देखो घबराओं नहीं, अराम से आप लोग copy pain ले यह minus लग गया, यह वाला इतना part solve होगी है, यह क्या है मेरा, यहा है log of log of x into, यह log x का differentiation कितना होता है, तो 1 by x होता है, कितना होता है भी है, तो 1 by x होता है, तो मैं directly यहाँ 1 और यहाँ 1 by x लिख दे रहा हूँ, divided by, नीचे में क्या चल रहा है, log x का whole square, यह f dash x की value आने वाली है, फिलाल के लिए आप लोग x की value को कितना put करने वाले हो, e, जब x की value को e put करने वाले हो, तो ध्यान से देखो तो this that पहले ही से cancel हो चुका है, और हमें क्या मिल रहा है, f dash x equals to, यहाँ पर बच गया था 1 by x minus, इधर देखो तो log, log जिसके bracket में भी क्या है, log, और यहाँ पर देखना, ठीक, यहाँ x की जब पर हम लोग हर जगा जगा क्या रखते जा रहे है, e रखते जा रहे है, नीचे भी क्या है, log, e, base में भी क्या है, e का क्या कर दो, square कर दो, चलो इसको भी थोड़ा convert कर दो, यह जो 1 by x था, इस 1 by x की जब पर हमने रख दिया 1 by e, चलो ध्यान तब उसकी value 1 लेती है, जैसे log 10 to base 10, कितना लिया जाएगा, 1, log 2 to base 2, 1, log e to base e, क्या लिया जाएगा, 1, तो यह part हो गया, 1, नीचे क्या आ गया, 1 आ गया, 1 square, तो denominator तो 1 हो गया, यहाँ चलो चेक करो, तो यह भी part क्या हो गया, 1, और log 1 की final value कितनी होती है, 0, तो log 1 0 होता है, 0 into, यह कुछ भी करोगे, तो यह कितना हो गया, 0, इधर क्या बच गया है, 1 by e, minus क्या हो रहा है, 0, upon में नीचे क्या आ रहा है, 1, तो finally आप लोगो सब कुछ solve बोल करके, सवाल के condition को ओबे करने के बाद, final answer कितना आ रहा है, 1 by e, क्या ऐसा कोई option है, क्या, बेशक है, 2016 CG PSC मे principle की paper में आया हुआ, यह सांधार question, और log की खुबसूरत properties को use करके बनाया जाएगा, ठीक है, तो होग सो यह सवाल भी आप लोग अच्छे से समझ पाए, चलिए, अगले सवाल में आते हैं, यह देखिए, यह जो हम लोग अभी यह formation पढ़ेंगे, इसको हम लोग derivative को solve कर सकते हैं, और दूसरा infinite series तो खेराएगा आगे चलके, तो चलिए ध्यान से देखिएगा, second inverse, one upon one minus two x square करके कुछ है, inverse function है, एक काम करता हूँ मैं इसको solve करने के लिए, मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर, यह जो मेरा x है, इसकी जिवापे न मैं sin theta रख देता हू क्या रख देता हूँ? sin theta, कारण क्या है? कि यह one minus two sin square theta होगा, और जैसे ही one minus two sin square theta होता है, हम सबको पता है, यह cos two theta की value होती है, cos two theta की तीन value है, एक cos square theta minus sin square theta, एक होता है 2 cos square theta minus 1, और एक होता है 1 minus 2 sin square theta, तो हमने इसको cos 2 theta में convert किया, कारण क्या था, क्योंकि यह 1 upon cos 2 theta उपर पलट के आएगा, और 1 upon cos 2 theta क्या के लाएगा, sec 2 theta, बगल में sec inverse पहले से है, चीज़े normalize होने लगेंगी, तो पहरे साथ यहाँ पर आप लोग जब मिलेगी, this will be sec inverse 1 upon 1 minus 2, यह x की जब पर क्या रखना है, sin theta, तो जब मैं इसको solve किया, यह मुझे मिल गया sec inverse, 1 minus 2 sin square theta क्या होता है, यह होता है, यह होता है cos 2 theta, और 1 by cos 2 theta की जो final value आती है, वो हो जाएगी sec 2 theta, कोई दिक्कत है क्या यहाँ था, कि यह y की value open हो रही है, तो finally हमें finally finally y की value, यह sec inverse से खटाओ, चलो क्या आएगा, 2 theta, अब theta क्या है, तो अगर x equal to sin theta था, तो theta की value आने वाली है, आप लोग की sin inverse x, तो y की finally हम लोग को value मिल रही है, 2 sin inverse x, अब सवाल कितना प्यारा हो गया, आपको dy by dx निकालना था, simply solve हो गया, तो this will be d by dx, 2 sin inverse x, both side differentiation कर दिया, constant है 2, 2 constant है तो भी यह बाहर आगया 2, और आप सबको पता है, sin inverse x का, x के respect में जब differentiation करते हैं, तब उसकी final value कितनी आती है, 1 upon root में 1 minus x square, तो 1 का multiply से तो numerator तो 2 ही रहेगा, तो ऐसा कोई 2 upon root में 1 minus x square करके option है, क्या बिल्कुल है, तो यह substitute करके कैसे differentiation को dissolve करना है, मुझे लगता है, यह बात भी अब आप लोग ठीक से समझ पा रहे हैं, चलिए, note हो गया, आगे बढ़ जाएं, ओके, यह एक और प्यारा question, substitution differentiation से related ही, कि यह क्या देया है, y equal to cos inverse x minus x inverse upon x plus x inverse, then finally आप लोग को dy by dx लाना है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से चलें, तो चलो solve करने चलते हैं हम लोग, यहाँ ध्यान से देखेंगे पैरसातियो, कि y equal to हम लोग को दे रखा था, cos inverse, यह जो x minus x inverse है ना, चलो इसको मैं ऐसा लिख दिया, divided वही, नीचे भी तो वही हो रहा है, चल जाएगा असा, तो finally इसको जब थोड़ा सा solve करूँगा, तो यह मुझे x square minus 1 upon x, और नीचे आएगा x square plus 1 upon x, x x cancel आजाएगा, तो यह हम लोग को कुछ ऐसा दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है, अब एक काम करना है अपने को, यहाँ x को तो कुछ हर बार की तरह मानना पड़ेगा, तो यहाँ x को ना, इस बार ना, मैं cot theta assume कर रहा हूँ, कारण क्या ह cot theta assume करने का, क्योंकि cot square theta, cos inverse में, cot square theta minus 1 upon cot square theta plus 1 करोगे न, तो यह आप लोग को value देता है, cos 2 theta का, किसका, cos 2 theta का, करके दिखाऊं क्या, ध्यान से देखना तो, चलो देखो तो, यह direct formula की तरह use कर सकते हो, otherwise अप लोग चाहो तो इसको ऐसे solve भी कर लो, this is cos inverse, चली देखिएगा, it will be cot square theta minus 1 upon में, नीचे क्या हो जा रहा है, cot square theta plus 1, अब थोड़ा सोचना, cot square theta को क्या में, cos square theta upon sin square theta लिख सकता हूँ, minus 1 है यह, तो हम लोग को क्या मिलने वाला है, हम लोग को मिलेगा, cos square theta minus sin square theta upon में sin square theta, नीचे भी होगा, cos square theta plus sin square theta divided by sin square theta, sin square theta sin square theta cancel हो गया finally आप लोगो क्या दिखने वाला है finally आप लोगो y equal to cos inverse उपर में आ गया cos square theta minus of sin square theta divided by cos square theta plus of sin square theta दिखता मैं जान बुछ कि इसको थोड़ा सा solve करके आपको दिखा दे रहा हूं न otherwise यहां से हम लोग सीधे उठा सकते थे cos 2 theta का यह value होता है क्यों होता है क्योंकि आप देखो आप सबको पता है कि यह जो यह part है यह तो favorite formula है हमारा इसकी value 1 हो गई और cos square theta minus sin square theta किसकी equal होता है cos 2 theta के equal होता है तो बस यही तो बात थी ना सब कुछ तो आप solve हो चुका है cos inverse cos 2 theta means y की value कितनी आ गई है 2 theta theta क्या है bx equal to cot theta था तो theta equal to क्या हो गया था cot inverse x तो मेरे प्यारे साथ ही हो यहाँ पर x की जगपे हम theta की जगपे क्या रखेंगे cot inverse x तो हमें लाना था dy by dx अब मुझे लगता है सबाल simply solve हो चुका है dy by dx equal to क्या होने वाला है dy by dx क्या आएगा अंदर में 2 cot inverse x 2 बहार आ गया और cot inverse x का differentiation की value होती है minus 1 upon 1 plus x square याद आ रहा है कि नहीं 10 inverse x का कितना है था 10 inverse x का 1 upon 1 plus x square आता है और cot inverse x का कितना होता है minus 1 upon 1 plus x square मैंने हमेसा बोला है differentiation में कोई भी चीज जो c से start होती है trigonometric function में उसके सामने minus लगा देने का तो finally answer कितना आ रहा है तो ये आपका actual answer आ रहा है क्या ऐसा हमारे पास कोई भी option है क्या बेशक है our option number d this will be minus 2 upon 1 plus x square तो simple question था substituting derivative पे related question था होप सचीजों को आप लोग रिकॉल कर पा रहे है दिमाग strike कर पा रहा होगा आपका आगे बढ़ें देखो ऐसे standard question तो बनाने पढ़ेंगे क्योंकि exam में ऐसे question आए है और खास बात ये है कि derivation में sorry differentiation में basically 5-6 variety के question होते है जिसमें से तीन-चार variety के question वो अल्रेड़ी पूछ चुका है वो logarithmic function को घुमा के पूछ चुका है और direct theoretical question पूछ चुका है अभी लाँगा मैं सारे question जो आए हुए है न एक question तो अभी आपने देखी लिया और जितने भी question आए हुए है वो सारे question को मैं आज दिखाने वाला हूँ अभी दो-तीन variety और है जैसे यह हमारा inverse trigonometric function में substitution से related वाला variety infinite series वाला variety under root के अंदर infinite series वाली variety यह सारी variety पे सवाल इस साल बनने की उम्मीद है ठीक है तो उनका trick भी सिखाएंगे हम लोग चलिए एक बड़ा सा question दिख रहा है अब आप लोग को टेक गबराने का कुछ नहीं है जितना बड़ा सवाल रहता है बनता उतना आसान है ओके चलिए ध्यान से आप लोग अपने उपर भरुसा रहते हुए अराम से deal करेंगे कि यह y equal to दुनियादारी करके दिया है न एक काम करता हूँ मैं मैं यहाँ पर फिर से हर बार की तरह एजियूम करता हूँ देखो यहाँ पर यहाँ cos x है न तो हम लोग sin theta का formula लगाने जा रहे है sin a plus b e का formula पता है na sin a के साथ cos b आता है ठीक cos एक साथ sin भी आता है तो यहाँ cos के बगल वाले को मैं sin के term में convert करना चाहता हूँ तो a equal to प्यारे साथ हम लोग क्या ले ले रहे हैं a की जगह पे मैं उपर में क्या चाहता हूँ उपर में sin का formula चाहता हूँ नीचे में cos का formula चाहता हूँ ठीक है इतना theoretical बात को दिमाग में नहीं रखिएगा तो मैंने a की value मान ली sin theta मान ली और b की value हमने मान ली cos theta क्यों क्यों कि cos x के बगल में sin का function रखना है और sin x के बगल में cos का function रखना है तभी तो sin a plus b या sin a minus b इससा type का format खुलेगा तो यहाँ पर आप लोग को लाला के values रख दे नहीं है तो प्यारे साथ यह y equals to अब हम लोग को क्या मिलने वाला है it will be 10 inverse अंदर में आईएगा तो आपसे क्या दिख रहा है a, a की जाब पर हमने क्या रख देना है sin theta into क्या हो रहा है cos x minus फिर क्या हो गया cos theta into क्या हो रहा है sin x divided by divided by फिर से b b को क्या रख रहे हो b को तो आप लोग cos theta रख रहे हो b को आप लोग cos theta रख रहे हो into क्या हो रहा है cos x plus लगा दिया फिर a की जाब पर हम लोग क्या रख रहे है into what sin x अब चलो ध्यान से इसको solve करने की कोशिश करना है तो this will be 10 inverse x हम sin theta cos x minus cos theta sin x मतलब sin a cos b minus cos sin b किसका final formula है तो यह final formula है sin of a minus b जहाँ a की जहाँ पर क्या दिख रहा है theta और b की जहाँ पर क्या दिख रहा है x divided by नीचे आजाओ cos a cos b plus sin a sin b यह किसका formula है यह cos a minus b का formula भीया cos में minus रहता है तो बीच में plus आता है याद है ना और cos में cos cos x आते हैं sin sin एक साते हैं तो basic formulaic terms है यह तो यहाँ से आप लोगों ने पाया कि यह हो जाएगा sir tan inverse अंदर में sin theta minus x cos theta minus x बोले तो tan of theta minus x कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को अराम से चीज़े solve हो पाई अब आपको यहाँ से simply value मिल गया tan inverse tan theta minus x को जब मैं solve करूंगा तो finally we got y equals to theta minus x अब theta की value कहा से आएगी तो theta की value में देखो theta तो sin inverse a b हो सकता है theta तो cos inverse a b हो सकता है से में लपड़ा हो जाएगा तो आप एक काम करना आपने दोनों को divide कर दो जैसे दोनों हमारे divide हुए है मतलब a by b equal to हमें क्या मिल रहा है प्यारे साथ यो tan theta तो यहाँ से हम theta कितना पा जाएंगे हम theta पा जाएंगे tan inverse a by b मुझे नहीं लगता कि यहाँ तक में किसी को कोई खास नराजगी है यहाँ तक की चीज़े आप लोग को अराम से समझ में आ गई इस सवाल में हमने इसको use किया clear? तो theta की जवाब पे आप हम लोग फिर से यहाँ पर क्या रख देंगे? theta की जवाब पे हमने रखना है tan inverse a by b separate differentiation कर देंगे x के respect में चलो देहां से देखो यह ऐसा आया minus यहाँ पर हो गया d by dx यहाँ क्या आगया x आगया चली देखिएगा कि यहाँ यहाँ पर तो x है और यहाँ x का कोई भी function दिख रहा है क्या नहीं means this is a constant identity और a constant identity का differentiation कितना होता जीरो और dx by dx कितना हो गया minus 1 तो finally what we got dy by dx equals to कितना आ रहा हमारा minus 1 is there any option there is a option तो final answer क्या आगया हमारा dy by dx for this question minus 1 आया कितनी खुबसूरती से trigonometric के कितनी सारी properties को यहाँ पर use किया गया hope so यह सारी बाते आप लोग रिलेट कर पा रहे होंगे ठीक है को substituting differentiation पे और साथ में उसके inverse function को use कराते हुए सवाल को कराया ऐसे question exam में आएंगे तो फिर दिमाग लगाना है आराम से बन जाएंगे चलिए अब यह रहा सवाल आपके सामने आपके 2016 CGPSE का ही question है यह भी ठीक है हालांकि क्लास में हमने इसको पहले किया भी रहा होगा कोई दिक्कत नहीं है इस question में आप सब बोल रहा है the rate of change of y with respect to x यह rate of change of y का मतलब ही होता है dy by dx जैसे acceleration is equals to आप पढ़ते हो rate of change of velocity तो dv by dt लिखते हो ना है ना वहाँ time की respect में लेते हो function दिया हुआ है जब भी ऐसे power power दिखे ना आप लोगो basically यहाँ पर change rule नहीं लगाना है यहाँ पर आप लोगो उसको log लीजिए तो एक काम करता हूँ मैं दोनों side log लेता हूँ हमें क्या दिया हुआ है हम जब इसको solve करने चले ना तो हमें रास्ते में मिल गया x की power y equals to दिया हुआ था e की power x minus y मैं दोनों side log ले रहा हूँ अगर मैं दोनों side log ले रहा हूँ तो this will be log of x to the power y equals to यहाँ हो जाएगा log e to the power x minus y जिसका base भी क्या e है इसका भी base क्या e है अब प्यार साथ यह आप सबका पता है log में जो power रहता है वो कूद के सामने आ जाता है तो यह देखो यह y सामने आ गया अंदर में आ गया log x जिसका base e है तो लिखने की जुरत है नहीं यहाँ पर x minus y total power था यह total power था सामने आ गया अंदर में क्या आगे क्या बचा log e to e log e to e की value कितनी होती है 1 होती है log में जब function और base same हो जाए तो value 1 अब हम लोग को यह format दिख गया अब हम इसको ना differentiate करने जा रहे है तो जब हम इसको differentiate करेंगे तो ध्यान से समझेंगे आप लोग यहाँ पर आप लोग यहाँ पर differentiation लगाओ यह एक काम करो y वाले को पहले पास कर दो उससे ज़्यादा सवाल असान हो जाएगा तो मैं y वाले को इधर ला रहा हूँ यह minus y इधर आया तो यह हो जाएगा y log of x plus of y equals to क्या चल रहा है यहाँ खाली x चूटा है इन दोने में y common हो गया अंदर में आ जा रहा है log of x plus 1 equal to क्या x तो यहाँ पर पहले आप लोग y डाले रहा हो y एक बर आ जाएगा तो dy by dx निकालना असान हो जाएगा तो मेरे पहरे साथ यह हो जाएगा x upon में हमें क्या मिल रहा है log of x plus 1 या 1 plus log x यही बात है यह मिल गया मेरा final function in terms of y अब यहाँ से हम लोगो dy by dx तो लाना है तो लाते समय dy by dx आपको दोनों से differentiation करना है यह u by v वाला format दिख गया तो आप पहले किसको बाहर करते हो v को बाहर करते हो है जी differentiation करते हो किसका u का x के respect में minus अब u को बाहर करते हो differentiation करते हो किसका u का v का और divided by क्या करते हो divided by करते हो 1 plus log of x का whole square v square आता है ने denominator में u by v वाला function हम लोग directly formula यूज किये तो यहाँ पर प्यारे साथ यह आप देखेंगे कि this is 1 plus of log of x ओके यहाँ dx dx तो खर 1 हो गया minus यह हो गया point x 1 का differentiation 0 और log x का differentiation की value कितनी आने वाली है 1 by x आने वाली है फिर यह यह आपस में cancel होंगे देखना भी और finally हमें क्या मिल रहा है 1 plus log x का power में क्या चल रहा है 2 अब देखो तो इधर यह x यह x cancel हुआ है value कितनी है यह 1 और यहाँ पर पहले से एक plus 1 है यह plus 1 और यह minus 1 cancel कर दिए हमें finally कितना मिल रहा है यह मिल रहा है log x upon में 1 plus log x का whole square कैसा हमारे पास कोई भी option रखा हुआ था क्या तो आप साफ साफ देख रहे हो कि हाँ ऐसा एक option तो था that will be answer d एक काम का और करते हैं इतना solve करने की भी आपको जूरत नहीं थी जैसे यह y वाला format आप लो ला है x upon 1 plus log x करके समय बचाया जा सकता था था आपको पता यह u by v वाला format है u by v वाला format में denominator में v square आता है v square आता है मतलब 1 plus log x का square आना चीए था whole square यह होता क्या नहीं यह भी होता क्या नहीं यह भी होता क्या नहीं वो answer हो गया तो इस तरीके से समय बचा सकते थे इतना part को हम लोग को solve या calculate करने की necessity नहीं थी समझ में आई बाते आगे बढ़ें चलिए यह question आया गए था CGPC 2016 का प्यारा सा सवाल था और simply solveable सवाल था mentally आप लो यहां से चीजों को deal कर सकते थे कभी भी power power दीखिया मतलब पहला attention यही रहेगा कि logarithmic function की तोर पे उसको solve किया जाए यह खुद CGPC 2016 का question है तीन question आये थे यह तीसरा और आखरी question भी करा दिया जो 2016 के paper में आये था concept oriented question था if the derivative of a function is 0 for all values of x in an interval then the function must be मतलब बोल रहे है कि x के किसी भी अंतराल में यदि हमारा derivative मतलब alkaline का मान 0 ने आये तो x का मान क्या होगा या function का मान क्या होगा तब यह यह तो तभी possible है derivative 0 तभी आता है जब function क्या हो जाए हमारा function constant हो जाए क्योंकि यह formula आप सब लोग को पता है कि किसी भी function का अगर वो constant है और उसका x के respect में differentiation करते हैं directly उसकी value कितनी होती है 0 होती है हो गया answer दो number के लिए है था उस paper का सबसे आसान सवाल रहा होगा बट वही है ना कि हम लोग practice किये नहीं रहते हैं और practice किये नहीं रहते हैं तो कई पर easy सवाल भी रहते हैं नहीं यार मैं सोचूंगा ही नहीं नहीं यार physics तो बनाना ही नहीं है क्योंकि तयारी नहीं है ऐसा कुछ नहीं है आप practice कीजिए समय कम है पर अच्छा तयारी किया जा सकता है आप practice करते जाए मैस इतना scoring है कि अगर आपने practice किया है तो आपसे सवाल लगेंगे भाई ठीक है यह differentiation के वेक्टर के और आपके statistics के कॉनिक section के यह सवाल आपसे 110% लगेंगे बस आपको practice करना है और बहुत hard tough practice नहीं करना है hardly अगर एक चप्टर पे around 100 की range में आपने question practice किया है अच्छे लेवल के आपसे लिख के लिए अराम से 25 में आप लोग 20 प्लस के zone में match में score कर सकते हो ठीक है चलो आजाओ अगला सवाल बिल्कुल उसी की तरह जैसा अभी अभी हमने बनाया था ठीक जानवच की उसके related ही question डाला हूं मैं तो चलो इसको solve कर रहे है थोड़ा लंबा चोड़ा process वाला question रहेगा पर ठीक है एक बार तो यही होता है कि एक तो हम लोग पहले सही बनाना सीखे बाद में हम लोग उड एक सही answer है बस अपने को वही पता करना है लाने नहीं जाना है उसको पता बस कर लेना है कि आरे कौन सा सही है तो आधे रास्ता से अगर answer दिखने लग जाएगा तो कहानी कतम हो जाएगी ना ठीक चलो आजाओ तो पावर पावर में दिख रहा है मतलब लॉग लगाने का तो मैं चलो x की पावर p y की पावर q equals to दिख रहा है हम लोग को x प्लस y की पावर में p plus q चलो मैंने लगा दिया लॉग तो इधर भी लॉग लगा this is log x की पावर p y की पावर q equals to होने वाला है log पहले मैं पूरा ना एकदम detailed explanation दे रहा हूँ फिर देखना हम लोग कितना simplist को solve कर लेंगे यह log m into n वाला format दिख रहा है तो log m into n वाला format होता है तो यह हो जाएगा log m अलग plus log n अलग हो जाएगा है न जी यहां तो ऐसा कुछ नहीं है पावर बस सामने आएगा तो this is p plus q अंदर में आ रहा है log of x plus of y ठेक अब आपको पता है पावर तो कूदता है सामने तो this will be p log of x plus यहां क्या होने वाला है q log of y equals to p plus q log of x plus y यह हमने इसको जितना possible हो सकता था उतना इसको हमने simple कर दिया उतना हमने इसको extend कर दिया अब चलिए यहां से क्या करना पड़ेगा अब हम लोगो differentiation का final formula लगाना है तो जब मैं differentiate करूँगा सबको तो मैं direct कर रहा हूँ न तो देखो p log x का differentiation x के respect में क्या देगा 1 by x देगा plus यहां पर q log y के differentiation आपको x के respect में करना है जो की होगा नहीं तो channel लगेगा log y d log y divided by dx से काम नहीं चलेगा उसको हम लोग को d log y divided by dy into dy by dx करना पड़ेगा channel open करना पड़ेगा y x का function नहीं है ऐसा भी नहीं बोल सकते क्योंकि साब साब दिख रहा y x का term में है तो 0 भी नहीं कर सकते मतलब channel लगा के expand करो तो हम इसको log y के क्यों d log y divided by dy into dy by dx रिखेंगे और log y का y के respect में differentiation क्या होता है 1 by y होता है अब बगल में क्या आ रहा है मेरा dy by dx equals to चलो इधर differentiation करोगे यह तो constant part सामने आ गया फिर इसका x के respect में differentiation करोगे इस पूरे part को आप लोग कुछ u मान लिये रहोगे तो log u का differentiation u के respect में 1 by u 1 by u बोले तो directly ऐसा डाल दिया फिर उस u का further differentiation करोँगा तो x का differentiation से तो 1 आ गया और y का differentiation से dy by dx आने वाला है फिक थोड़ा थोड़ा हम लोग direct एक दू लाइन खा गए और सीधे सीधे सवाल को solve किये तो यहां से प्यार साथियो आपको क्या मिला यह मिला p by x plus of q by y q by y dy by dx equals to arches में देखो तो p plus q upon x plus y का multiply इस 1 से कराओगे तो this will be p plus q upon x plus y multiplied by 1 तो वो तो वही रहे गया plus इसी p plus q upon x plus y का multiply इस डिवाई बाई डिएक से भी तो कराना पड़ेगा तो करा दो है जी यह हो गया dy by dx एक काम करो अब dy by dx वालो को एक पास ला दो और बाकी जो हैं उसको उधर रखो तो मैं उसे dy by dx को जब इधर ला रहा हूँ तो यह देखो यह मेरा q by y minus of अंदर में क्या बचेगा p plus q upon में x plus y ऐसा हो रहा है ठीक अंदर में है dy by dx वह यह यह प्लस वाले इधर आके minus हुआ था ना equals to इधर देखो इधर आ रहा है p plus q upon में x plus y minus यह उधर गिया तो p upon x हो गिया very easy अब आप इसका LCM-ULCM लोग है तो this will be y into x plus y अंदर उपर में क्या जाएगा उपर में आएगा qx plus qy और इसका multiply इसके साथ और इसका इसके साथ minus py minus qy simple dy by dx this is dy by dx equals to इधर भी वही हाल है यह हो गिया x अंदर में क्या आया x plus y LCM ले रहे हो px plus qx minus px minus py simple है अब ध्यान से देखिएगा कुछ कुछ cancel हो रहा है बिल्कुल हो रहा है यह plus qy यह minus qy cancelize हो गया similarly यह plus px यह minus px cancel हो गया ओके तो हमें finally क्या मिल रहा है हमें मिल रहा है देखिए तो यह मिल रहा है qx minus py numerator में divided by y times of x plus y into dy by dx into dy by dx equals to यहां देखो तो फिर से qx minus py divided by x times of x plus y अब easily अगर आप लोग थोड़ा से focus करेंगे ना तो आप देखेंगे यहां पर qx minus py यहां भी है यहां भी है तो इधर से यह सीदे सीदे बुम बुम हो गया similarly similarly आप देखिए नीचे x plus y denominator में यहां भी है यहां भी है तो finally हम लोग को finally हम लोग को यहां से dy by dx का exact value मिलने वाला है और वो कितना मिलने वाला है तो dy by dx equals to after solving this we got x by y by x और y by x यह हमारा क्या हो गया final answer हो गया है क्या कोई option में y by x y by x y by x option number a चल अब ध्यान समझते हैं यह तो हमारा हो गया static approach ठीक अब हम सवाल में कहां से बिना दिमाग लगा मतलब थोड़ा से दिमाग लगा कि इतना solve नहीं करना पड़ता और हमनों सीधे answer ला लेते हैं तो सोचिए का थोड़ा सा आपको लाना था dy by dx ठीक यहां तक तो आप गये जो format orange किये जब न dy by dx किया न तो उसके denominator में y था उसके denominator में y था और जब भी मुझे dy by dx लिना रहेगा equal कि उधर बेजुँँगा तो y कहां जागा numerator में y numerator में आता मतलब यह खतम हो जाता यह खतम हो जाता 25 परसेंट का chance अब 50 परसेंट के chance में आ चुका है पहली बात हो गया ठीक क्योंकि भी यह जो y था उपर जाता तो भी यह denominator में आता न denominator से multiply में थो अब ध्यां से देखो अब यह दोनों में से कोई एक chance होता या तो plus में आता answer या तो किस में आता minus में कहीं एक जगा भी कहीं एक जगा भी minus का कोई roll चल रहा है क्या नहीं चल रहा है मतलब answer किस में आता plus में सिद्धे यहां के बाद इतना पूरा पार्ट बिना solve किये भी हम directly answer क्लिक कर सकते थे ठीक है तो यह थोड़ा सा न आप लोग को यह approach अपने अंदर generate करके रखना है कि examiner जब आप exam दिला रहे होगे तो आपका pain तो चले maths में 7 में दिमाग भी चलते रहे और double speed से चले और वो तब ही होगा जब आप practice करोगे आप बहुत ज़्यादा practice demand करेगा maths और बहुत ज़्यादा score भी दिला के देगा maths ठीक है चले आगे आजाते हैं हम लोग बूच रहे derivative of function है ये derivative of function in infinite series चलो infinite series वारा question जिसको हम लोग अभी तक wait कर रहे थे आही गया कोई दिक्कत की बात नहीं है ऐसे किसमें क्या होगा तो ध्यान से देखेंगे ये है मेरा question here there are options मुझे बताना है कौन सा सही होगा गलत होगा तो infinite series के question में आप लोगो करना क्या है तो ध्यान समझना कोई चीज़ जो infinity कर गई है मतलब मान लो ये एक लाग बार नए x की बार x की बार x की बार x की बार चल रहा है कहा तक जा रहा है infinity दो जा रारह है है कि नहीं है तो इसको छोड़ दो और यह उतने पूरे पार्ट यह किसके equal चल रहा था y के मतलब हमें एक नया equation मिल गया कि y equal to x की power y समझ मैं है ना एक छोड़ भी दूँगा तब भी तो वही है ना वही चीज़ वही वैल लिए एक लागी थी पहले भी और अभी भी क्या है 9999 को भी आप लोग एक लागी बोलने वाले तो वही हाल है y equal to x की power y जब भी infinite x जाएगी तब एक नंबर को हटा देना बागी पूरे यू solve this तो log y को तो चलो रहने तो ऐसे ही यहां क्या हो जाएगा y of log of x अब हमको करना इसको differentiate तो differentiation करने के लिए हम दोनों साइड x के respect में differentiate कर रहे हैं ठीक तो यह हो जाएगा d by dx y into log of x simple है ठीक तो चलिए थोड़ा सोचते हैं कि यह यहां पर log y का x के respect में तो differentiation पॉसिबल ना है तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा log y को differentiation हमको बार-बार वही तो बोर रहा था dy के respect में करना पड़ेगा because dy से divide क्या हूँ तो उपर भी dy आ गया और नीचे में तो पहले से dx चली रहा था channel rule apply हो गया equal to इधर ध्यान से देखिए तो यह u into v वाला format है किसका format है u into v वाला तो यहां पर आप लोग एक बार y को बाहर करोगे अंदर में क्या जाएगा d by dx of log of x मैं सारे सवाल को पूरी तरह से explain कर रहा हूँ एक एक line लिख रहा हूँ ताकि आपको conceptually clear हो हलांकि चाहें तो इन तीन चार लाइन आपर mentally solve करके भी बना सकते हैं पर कोई बात नहीं अभी सीखने का समय है सीख रहे है प्यार साथ यह log y का y के respect में differentiation हो गया 1 by y यहाँ पर क्या आगिया d by by dx कौनों दिक्कत नहीं है इधर देखिए यह हो गया y और log x का x के respect में differentiation होता है 1 by x plus यहाँ हो रहा है log of x अंदर में आ रहा है d by by dx कोई दिक्कत नहीं एक काम कीजिए d by by dx वाला जो time है उसको एक साथ रखिए तो जैसे यह इधर आएगा यह वाला part आप इधर लाओगे तो यह 1 by y minus क्या हो जाएगा log of x और d by by dx equals to क्या चल रहा है y upon x यहाँ तक की चीज़े हो गई clear इसको थोड़ा सा lcm-olcm लेना पड़ेगा तो आराम से आप इसको थोड़ा सा और solve कर लो तो यह देखो यह हो जाएगा 1 minus y log x 1 minus y log x upon y dy by dx equals to what? equals to y upon x simple यह जाएगा उधर multiply करेगा तो y square तो आना था मतलब यह गया यह गया बच गया थे यह दो भाई लोग ठीक उसमें भी क्या answer आ रहा हो तो आप crystal clear हो चुका है सभी को कि भी यह dy by dx का finally value अब कितना आ गया तो यह आ गया y square upon में x 1 minus log of x चलो clear है यहाँ तक ठीक कैसे इस answer को लाया गया वो approach भी आप लोग को crystal clear हुआ की नहीं हुआ clear है चलिए अब ध्यान से समझना मैं यहाँ पर ने एक आप लोग को trick generate कर रहा हूँ सवाल कैसे बनाए हमने statical methods को कैसे use किया वो बात आप लोग को clear हुई trick यह रहेगा कि कभी भी ऐसा question आ है infinity series वाला infinity series वाला कभी भी question आ है आपको करना क्या है आपको करना ही है कि हमेसा यहाँ तक का ना आप लोग को काम करके रखना है यह काम यहाँ तक का ठीक यह जब मैं ऐसा box बना के दे रहा हूँ आप लोग को यह value यह जो line है न यही पुरा role play करेगे करना क्या क्या करना तो ध्यान से समझो कि यह यह जो आया न y log x इसको differentiate करना एक पहले y रख दे न y पहले एक ठुक लगा दे न और y log x को differentiate करना वो क्या हो जाएगा y upon x हो जाएगा y upon x मतलब उपर में क्या जाएगा y square upon में क्या आगिya x और यह जो पूरी value y रहेगी न y log x जिसको आपने अभी अभी differentiate भी किया था इसको 1 minus न 1 minus करके नीचे में रख देना एक मिनिट यहाँ पर y छूट गया है एक मिनिट यहाँ का y छूट गया है ठीक है 1 minus y log x कहानी खतम हर बार यही answer आएगा y square और जो भी function यहाँ पर बचे रहेगा उसका आप लोड differentiation करना जो कि क्या है हमारा जैसे यहाँ log x का differentiation क्या होगी 1 by x और नीचे में हमें 1 minus y log x जैसे अगला सवाल दिखाता हूँ मैं चलिए यह है हमारा question sin x sin x sin x की power में दुनिया दारी गया direct tensor लाद हुमें इसका क्या करना जब मैंने अभी अभी आप लोग को बताया एक ते statistical method है दूसरा हम लोग सीधे अगर dy by dx लाना चाहेंगे सीधे अगर हम लोग को dy by dx चाहिए तो पहले तो इसको थोड़ा सा open करना पड़ेगा y equal to मेरे प्यारे साथी हो हम लोग क्या लिकेंगे sin x की पावर में क्या y और फिर log लगाएंगे तो log of y equals to क्या हो जाएगा y log sin x अरे log sin x की पावर में y आएगा वही y तो कूद के सामने आजाएगा ना पावर बे अब यहां से जैसे dy पर ds लाना है हमेशा की तरह आप उपर में क्या लगाओगे y square log of sin x का differentiation कर रहे हो यह पूरा पाट का log of sin x के पूरे पाट का differentiation कर रहे हो तो यह log of sin u हो जाएगा u के respect में तो यह क्या दिया 1 by u, 1 by u, 1 by sin x आया into sin x का फिर से differentiation करना पड़ेगा जो कि क्या देगा cos x divided by हमेशा की तरह 1 minus y log of sin x ठीक 1 minus करके बस ऐसा ले लेना y log of sin x ठीक तो चलो यहाँ से आप लग सोड़ा सा स्वाल्प करोगे तो क्या दिख रहा है y square cos x by sin x कितना होता है cortex divided by 1 minus y log of sin x क्या कोई है हमारा option यह मिल दो गया ठीक हो गया done पूरा solve करने गया क्या नहीं मैंने बोला था नहीं एक से खुबसूरत खुबसूरत trick हम लो यूज़ करेंगे यह हम इससा सही है इस चीज़ की मैं guarantee तो नहीं लूँगा but most of the case में आपको चार option में से अगर नहीं मिलता हुआ दीक रहा है मतला आप समझ गया कि answer सही है हमारा क्योंकि चार option में से तो एक सही है बस हम लो इसको पकड़ना है जरूर नहीं कि solve करके ला है mental दिमाग भी लगा कि चीज़ों को solve कर सकते बसे भी mathematics सही है ठीक यह question हमारे बीच में 10x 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 की power में infinity तक ले गया है सीधे मैं dy by dx लाओं उसके लिए क्या करना है हम लोग को कोई tension वाला कामी नहीं करना है y equal to फिर से हम लोग क्या लेंगे 10x यह पूरा पार्ट हटा कि उसकी जब पर क्या डाल दिया y फिर लेंगा log y log y पहरे साथ यह कितना आ जाएगा log of 10x की power में y जो सामने कूद गया y अंदर में आया log of 10 of x ओके और यह क्या चल रहा हमारा log y log y से हमें से equit कराना log y तक लाना है आप लोग को infinity series में और यह जो log y आया यही मेरे काम का चीज़े यहां सब सीधे answer मिलने वाला है directly dy by dx लाने रहेगा कोई tension नहीं है y square लगा दिया उपर में अब हम लोग को इस पार्ट को क्या करना भी है differentiate करना है तो जैसे differentiate करना है तो log of 10x मतलब यह होगि log 10x में तो पहले 1 by 10x सामने नीची आ गया अब further उस 10x का differentiation करना पड़ेगा जो क्या देगा मुझे c square देगा और हमेशा की तरह नीचे में क्या डाल देना है 1 minus y log of 10 of x यह हमेशा आने वाला है ठीक तो अब चीज़े solve हो चुकी है c square x को आप प्यारे साथ क्या लिखेंगे 1 upon cos square x और यह देखो 10x है वो sin x upon cos x होगा तो 1 cos x और 1 cos square x cancel होगा तो finally हम लोग को क्या मिलेगा हमें मिलेगा y square into 1 upon यह sin x रहेगा और sin x के साथ ही cos x रहेगा और divided by में हमारा कौन रहेगा 1 minus y log of 10 of x simple और यह जो 1 by sin x into 1 by cos x है क्या मैं इसी को 1 by cos x को अपन sec x और 1 by sin x को अपन cos x तो लिखी सकते थे ना हो गया answer तो कैसे घुमा घुमा के सवाल पुछा और कितनी खूबसूरती से हमने उस सवाल का जवाब दिया मुझे लगता है यह पूरी बात अब आप लोग अच्छे से समझ पाए होंगे ठीक clear है यह सवाल था यह उसका explanation है तो अब ऐसे infinity series के question रहेंगे न secondum अब आप से बनने वाला है confidence आ रहा है कि नहीं आ रहा है यह format clear हुआ कि नहीं हुआ ठीक चलिए next फिर ऐसा e की power x x x x करके दिया हुआ है कोई बात नहीं है simply आप यहां पर भी लाईए solve करने चले क्या देता है हमसे y equals to हर बार की तरह इस बार भी क्या लेना पड़ेगा e की power x इस बार ना बीच में plus है तो आपना plus और यहां से यह पूरे पार्ट को ऐसे हटा देना यहां से यह पूरे पार्ट को ऐसे हटा देना और यह पूरा पार्ट भी क्या कहला आएगा y तो कहला आएगा infinity तक में बस एक step को दो छोड़ा था तो यह होगी हो y अब लगाऊंगा log तो log of y equals to मेरे प्यारा साथ भी आप लोग को क्या में में रहा है log of e to the power x plus y यह जो power रहेगा वो सामने आजाएगा तो this will be x plus y और अंदर में आएगा log e जिसका base भी क्या है e और log e base e की value होती है 1 तो उसको हटा देना ठीक तो हमें finally मिल रहा है log of y equals to what x plus y एक काम करो यह directly differentiate करना है तो differentiate कर दो तो देखो तो यह by dx equals to यहां से differentiation से x का 1 हो गया और y का differentiation x के respect में करोगे तो यही आएगा अब dy by dx को एक pass रख दीजे तो this will be dy by dx यहां क्या आएगा 1 by y minus 1 equals to what 1 तो प्यारे साथ ही इसको जब LCM-LCM लूँगा तो this will be 1 by y minus y dy by dx equals to क्या चल रहा हमारा 1 तो हमें क्या चाहिए था हमें चाहिए था dy by dx की final value तो मुझे लगता है simply आप लोग को मिल गई क्या मिल गई y upon 1 minus y कहां नहीं हो भी खतम ठेक है क्या कोई option y upon 1 minus y 1 minus y यहां y minus 1 यहां 1 minus y है तो ऐसे ऐसे तो question रहेंगे infinity series वाले infinity series वाले जब भी question आएंगे आप यकीन मान लिजएगा कि वो उस paper का सबसे आसान question रहने वाला है second में solve होने वाला है अगला सवाल अभी try करना है चलिए अब ऐसा infinity series का भी question आता है जिसमें square root के अंदर कोई trigonometric function या logarithmic function या algebraic function कुछ भी डाल सकता है पहले तुम्हें इसका method दिखा दू एक sinus को छोड़को बागी सबको क्या मान लो वाई मान लो तो इसका हम लोग classical method जो देखेंगे normal solution procedure उसको पहले देख लो बाद है फिर में इसके एक सांदार trick बताने वाला हूँ यह सब पहले वाले question में देखे थे न वैसे यहां भी trick रहेगा यह आज के session का हमारा question number 13 है कि y equal to प्यार सातियों यह हो गया root के अंदर sin x तक तो रहेगा एक sin x को छोड़के because यह infinity तक गया था एक को छोड़ भी दोगे तो कोई फरक तो पड़ेगा नहीं कोई फरक तो पड़ेगा नहीं मतलब इसको भी अपान यह पूरे part को भी किस से equit कर देंगे y से अब क्या करो दोनों side square करो तो this will be y square equals to क्या हो रहा है हमारे पास sin x plus y कोई दिक्कत की बात तो है नहीं अब प्यारे साथ यहां पर आपनों को differentiation डारेक्टली करना है तो y square का जो differentiation होगा वो 2y dy by dx होगा और sin x का differentiation क्या होता है cos x plus again y का differentiation क्या हो जाएगा dy by dx because y x का function है इसलिए dy by dx की value को 0 मत कर देना कि सर यहां x दिख रहा है यहां तो x दिख नहीं रहा है 0 कर देता हूँ अरे function है नहीं x का x का term में तो है तो एक काम कीजिए उसको इधर लाइए तो यह 2y dy by dx दोनों में common होने वाला है तो 2y minus 1 directly ले लिया क्या गया dy by dx equals to क्या चल रहा है cos x तो हमें finally क्या मिलने वाला है finally हमें मिल जाएगा dy by dx की value मिलने वाली है cos x upon में 2y minus 1 समझ में आई बाते है ठीक, simple है ऐसा कोई है क्या हमारे पास option जो question में ऐसा given दे रहा होगा है ना होगी answer अब चलो ऐसे सवाल का trick इतना भी नबनाना पड़ें आपको क्या करना है आपको ऐसा करना है कि यह यहाँ जो function दिया है यह जो function दिया है आपको हर बार यही करना है ऐसा जब भी आए तब यह जो function दिया है हम इसा directly dy by dx अगर मुझस से निकालना रहता है ऐसे ही लाता कि जो function दिया उस function का f dash x लाओ तो sin x का differentiation करने से क्या आता है sin x का differentiation आपको देता है cos x sin x का differentiation क्या देता है cos x divided by 2i minus 1 हर बाल लगा देना कहानी खतम जब जब square root लगे रहे 2i minus 1 क्या करना 2i minus 1 ठेक हो गया answer आगे और सवाल दिखाता हूं मैं यह जैसे तिन-तिन सवाल हैं हमारे पास ठेक आप चाहो तो इसको एक-एक को solve करके देख रहा है बढ़िया इंडिया का हमने flag बना दिया है थोड़ी दिजभक्ति की भी बात हो जाए यहां से अगर मुझे dy by dx की final value चाहिए तो भी यह cos x का differentiation क्या लिया मैंने directly minus sin x divided by 2y minus 1 इसी को चाहता थोड़ा सा maintain करता तो यह हो जाता sin x upon में इस minus involve को maintain करने में 1 minus 2y हो गया इसका answer आ गया यही है इसका answer कान नहीं हो गया खत्म समझ मैं यह नहीं है ठेक similarly तीनों को अलग अलग कर देता हूँ भाई तीन अलग अलग सवाल है हमारे बीच में अब मुझे लगता है इसका answer भी आप लोग बिना solve किये सगेंडों में ला सकते हो कि यह आप सबको पता है इस बार dy by dx जब अगर लाना होगा इस बार जब dy by dx लाना होगा तो कोई दिक्कत नहीं है आपको क्या करना होगा यह जो log x है इसका differentiation करो क्यों कि repeating function है log x का differentiation पहरे साथ ही कितना होता है 1 by x हो जाता है और बगल में क्या 2i minus 1 चाहो तो करके देख लो answer तो यही आना है ठीक है होगी answer कहा नहीं हो गई खतम समझ मार नहीं आ रहा है similarly अब इसकी बार ही है तो 10x का अगर इस particular function में हम लोगो differentiation की value लानी है derivative लाना है तो dy by dx इकोल टू क्या हो जाएगा 10x का differentiation डिफ्रेंशेशन डिरेक्ली करो second square x divided by 2y minus 1 हो गया तो मेरे ख्याल से अब आप लोग यह trick भी आराम से समझ पाए कि infinite function रहेगा तो आप लोग अप प्रे भी कर रहे होंगे कि यह बगवान infinite function वाला question डालना ठीक है और उसको बिलकुल आप लोग simply solve कर लेना clear आगे बढ़े और question देखती है आज के session का question number 17 है direct होई चीज है repeating infinite function है square root के अंदर है मतलब आप सीधे सीधे समझ गए कि यहाँ पर नीचे में क्या आने वाला है तो नीचे में हर बार की तरह इस बार भी 2y minus 1 आने वाला है और x as a function लोग है उसका differentiation कितना होता है तो 1 होता है होगी answer answer आगी हमारा यही तो है कितना देर लग रहा है मेरे कहल तो 2 second भी नहीं लग रहा है mentally आप लोग consider कर ले रहे चीजों को चले यह एक ऐसा सवाल है question number 18 है ठीक यह आज के हमारे session का maybe last question होगा एक काम करो भाई यह जब-जब power दिखता है तब आप क्या करते हो differentiate करते हो और क्या करते हो differentiate सरी power दिखता है तो log लेते हो तो यहाँ पर x की power n जो है न हमारा x की power n को हम लोग log लिये तो चलो log ले लो यह हो गया x की power n ठीक सारी और log लिया जा रहा है यहाँ एक काम करते हो चलो नॉर्मली ले लो लोग की जोरत नहीं है लोग अटा दीजे डिरेक्टली डिफ्रेंशियेट कर दे रहा हूँ क्योंकि log लेने में न दिक्कत था कि आपना अलग-अलग log ले लोग जबकि यह log के अंदर ही x की power n प्लस y की power n होगा फिर वहाँ से सवाल फस जाएगा तो वहाँ से जब भी सवाल फसता है तब हमको एक अच्छी पता चलती है कि यह method सही नहीं है इसके लिए दूसरा method सोचना पड़ेगा और जीवन कभी तो यही नियम है कुछ चीज़े नहीं हो रही है इसका मतलब कि यार कुछ तो गलत हो रहा है वहाँ से चीज़े हम लोग दूसरे alternate से लाते हैं दूसरे method लगाते हैं दूसरी जगा दिमाग लगाते हैं और फिर गाड़ी आगे बढ़ जाती है तो वही चीज़े लोग फॉग मत लीज़े यहाँ पर directly differentiate की jx के respect में यहाँ भी वही हाल है dy dx y की power n क्या कर दिया मैं dx equals to यह हो जाएगा dy dx क्या हो रहा है हमारा प्यार साथ यह a की power b यह तो constant function है constant function का differentiation डिफ्रेंसियेशन डिरेक्ली 0 हुआ रहता यहाँ x की power n का differentiation हो जाएगा n x की power n minus 1 प्लस भी यह y का differentiation आप बोलो के सर यहाँ x दिख रहा है यहाँ x तो दिख नहीं रहा है जैसे यहाँ के case है मैंने बोल दिया directly 0 ले ले लेना क्योंकि यहाँ x दिखा था यहाँ नहीं दिखा था यहाँ x दिख रहा है यहाँ दिख रहा है यहाँ नहीं दिख रहा है पर इसको 0 मत लेना क्योंकि y in terms of x है y x का function है x को उदर पे जो ना तो यह 0 नहीं होगा यह तो 0 हो गया because constant है constant का differentiation 0 आपको इसको ऐसा लेना पड़ेगा y की power n का differentiation करना पड़ेगा y की respect में into बगल में फिर से क्या आ जाएगा dy upon में dx को नो दिखक तो ना है किसी को तो this will be nx to the power n-1 plus y का आप y की respect में हो जाएगा तो y की power में n-1 बगल में क्या रहा है dy upon dx equal क्या चल रहा है 0 तो पहरे साथियों यहाँ से आप लोग सीधे सीधे पाओगे n-1 dy by dx equals to हमें क्या मिलने वाला है यह plus वाला part इधर आके क्या हो जाएगा minus x की power में n-1 अब ध्यान से देखिए यह वाला part n और यह वाला n क्या हो गया cancel हो गया इच अदर और हमें सीधे सीधे अगर dy by dx बस चाहिए तो dy by dx equals to हमें मिलने वाला है minus तो लगे रहेगा x की power n-1 divided by y की power n-1 जिसको ठीक से अगर मैं solve करूँ तो मुझे given option में से एक साफ दिखने भी लग जाएगा this will be x by y की power में n-1 क्या ऐसा कोई option हमें दिया गया था बिलकुल दिया गया था option number c तो ये था हमारे आज के session के सारे सवाल जो जितना भी अभी तक आपने पढ़ाई किया है उसमें 2-3 चीजे और नहीं add हुई और previous years के questions भी हमने लगा लिए और मुझे लगता है ये video आपके लिए बड़ा helpful भी रहा होगा तो मिलते हैं next class में तब तक आप लोग खूब मला आगे पढ़ाई किजिए अपना खूब ख्याल भी रखिए इस chapter का जो practice state है उसको भी मैंने टेलिग्राम ग्रूप में पहले से upload कर रखा है तो आप लोग वहाँ से जाके इसके questions को बनाईए क्योंकि मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि कुछ chapter like differentiation हो गया conic selection हो गया आपका vector हो गया statistics वाला part हो गया determinant also और trigon तो normal ही रहते है मतलब ये ऐसा zone है ना जिसमें अगर आपने practice किया है number of question अगर आपने लगाए है concept को समय दिया है तो आप यकीन मान लिजे उस दिन उन दो घंटों में जब आप technical का paper दे रहे होंगे maths बहुत-बहुत helping role play करेगा आपके selection में ठीक है और ऐसा timely अभी तो फिलाल के लिए मैं normal type का practice sheet प्रोवाइड कर रहा हूँ कुछ-कुछ objective question भी अलग से आप लोग को time to time प्रोवाइड किये ही जाते हैं तो आप लोग बस बने रहिए और महनत करते रहिए मिलते हैं next class में जो भी दिक्कते आएंगे आप लोग से share कीजेगा फिर हम उसको मिलकर solve कर लेंगे have a very great day